नमस्कार मित्रों, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज हम बारहवीं की पुस्तक आरोह भाग दो के इस चैप्टर का आद्योपांत अध्ययन करने वाले हैं। आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और आप पाइएगा कि ये चैप्टर, ये पाठ आपके दिमाग में बहुत अच्छे से बैठ गया है। इसमें शब्दार्थ, सार, इससे जुड़ी बहुत सारी बातें, प्रश्नोत्तर का अभ्यास सब कवर किया जाएगा।
आप आ गए हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहाँ हम विस्तार से अध्ययन करने वाले हैं फणीश्वर नाथ रेणु की बहुत ही अच्छी कहानी पहलवान की ढोलक। इस पाठ का उद्देश्य, लर्निंग आउटकम्स। इस पाठ को पढ़ने के बाद हम इन बिंदुओं के बारे में विस्तार से जान पाएंगे। सबसे पहला बिंदु है गांव की दयनीय स्थिति के बारे में। 1960 के दशक में भारतीय गांवों की क्या स्थिति थी उसके बारे में हम लोग जान पाएंगे, स्पेशली बिहार की। जाति प्रथा प्रचलन और विच्छेद के बारे में। जाति प्रथा 1960 के दशक में अपने चरम पर थी, लेकिन इस कहानी में एक समझदार बुद्धिजीवी व्यक्ति ने जाति प्रथा का विच्छेद किया। वो समझदार और बुद्धिजीवी व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि श्यामनगर का राजा श्यामानंद था, जिसने लुट्टन, जो नीच जाति का था, लेकिन उसने एक पहलवान को हरा दिया और इस वजह से उसे सिंह की उपाधि दे दी। पहलवानी पर घुड़सवारी की विजय। पहलवानी या कुश्ती भारत की प्राचीन खेलकूद या संस्कृति का एक अंग माना जाता है, लेकिन यहाँ पर पहलवानी पर घुड़सवारी की विजय होती दिखाई पड़ती है, क्योंकि जब राजा श्यामानंद की मृत्यु होती है तो उसका बेटा जो विलायत में पढ़ रहा था वो भारत आता है और पहलवानी की जगह घुड़सवारी को लागू करवा देता है। विलक्षण प्रतिभा का दुखद अंत। इस पाठ में हमें एक ऐसे रेसलर, एक ऐसे पहलवान के बारे में जानने को मिलेगा जिसका नाम लुट्टन है। वो बिना किसी गुरु के अपने से दिग्गज दिग्गज पहलवानों को धूल चटा देता है, परंतु उसकी इस विलक्षण प्रतिभा का दुखद अंत होता है। हिम्मत और धैर्य का अनूठा वर्णन। हिम्मत और धैर्य ये दोनों चीज़ें हमें लुट्टन में देखने को मिलती हैं। लुट्टन में हिम्मत भी बहुत है, इसीलिए वो श्यामनगर के मेले में चांद सिंह से दो दो हाथ करने लगता है और धैर्य भी बहुत है। इस बात का हमें पता उस समय चलता है जब महामारी के चपेट में उसके दोनों बेटे आ जाते हैं और वो अपने दोनों बेटों को नदी में फेंक आता है और उस शाम भी ढोलक बजाता है। लेखक परिचय। इनका नाम है फणीश्वर नाथ रेणु। रेणु इनका उपनाम है। इनका जन्म 4 मार्च 1921 और राही हिंगना, जिला पूर्णिया, अब अररिया, बिहार में हुआ था और इनका निधन 11 अप्रैल 1977 पटना में हुआ।
इनकी बहुत सारी रचनाएँ प्रकाशित हो चुकी हैं, लेकिन इनकी जो एक अमर रचना है वो है मैला आंचल। ये आंचलिक उपन्यास है और बहुत ही अच्छा उपन्यास है। फणीश्वरनाथ रेणु के बारे में और पढ़ना चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। पहलवान की ढोलक का पात्र परिचय। सबसे पहले इसमें जो मुख्य पात्र है वो है स्वयं लुट्टन। कहानी का मुख्य पात्र है। नौ वर्ष की उम्र में अनाथ हो गया था, सौभाग्यवश शादी हो चुकी थी। विधवा सास ने पाल पोस कर बड़ा किया। ये धारोष्ण दूध पीता और कसरत करता था। इसके पीछे क्या वजह थी? इसकी सास विधवा हो चुकी थी और लोग उस पर कमेंट करते थे, फब्तियाँ करते थे, उन्हें सताया करते थे। तो अपने सास के अपमान का बदला लेने के लिए ये धारोष्ण दूध पीता, अर्थात गरम गरम दूध पिया करता और कसरत किया करता। इस पाठ में दूसरे कैरेक्टर हैं, दूसरे पात्र हैं श्यामानंद। ये राजा हैं। कहाँ के राजा हैं? यह श्याम नगर के राजा हैं। लुट्टन ने जब चाँद सिंह को धूल चटाई तब इन्होंने लुट्टन को सिंह की उपाधि दी। सिंह जो है वो राजपूत के श्रेणी में आता है और इन्होंने सिंह की उपाधि दी और राज पहलवान घोषित कर दिया। पंद्रह वर्षों तक लुट्टन राज पहलवान रहा और श्यामानंद की छत्र छाया में रहा। अगला पात्र जो है वो है चाँद सिंह। ये पंजाब से आए हुए थे और इनके गुरु का नाम था बादल सिंह। इन्हें शेर के बच्चे की उपाधि मिली हुई थी, लेकिन लुट्टन सिंह के साथ जब इसका मल्ल युद्ध होता है तो इसे हार का मुंह देखना पड़ता है। ढोलक गुरु, हालांकि ये कोई पात्र नहीं है, लेकिन ढोलक का बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ी भूमिका है इस कहानी में, क्योंकि लुट्टन जब पहली बार चांद सिंह से युद्ध कर रहा था श्यामनगर के मेले में, तो वहाँ पर लुट्टन का साथ देने वाला कोई नहीं था, लेकिन ढोलक की थापों से जो ध्वनि निकल रही थी उसमें लुट्टन को ऐसा लग रहा था कि ये ढोलक की थाप उसे कुछ दाव पेच सिखा रही है, और उन्हीं दाव पेच के आधार पर लुट्टन चांद सिंह को धूल चटा देता है। और जैसे ही वो चांद सिंह को धूल चटा देता है, विजयी हो जाता है, तो सबसे पहले जाकर वह ढोलक को प्रणाम करता है और कहता है कि मेरा गुरु और कोई नहीं बल्कि ये ढोलक ही है। पाठ का सार। अभी मैं इस पाठ के सार को पढ़ने जा रहा हूँ। आप इस पाठ के सार को अगर अच्छे से अपने दिमाग में बैठाना चाहते हैं तो आंखें बंद कर लीजिए, ध्यान से सुनिए, विजुअलाइज कीजिए, ताकि ये पाठ का सार आपके जहन में बहुत अच्छे से बैठ जाए। और अगर ये पाठ का सार आपके दिमाग में बहुत अच्छे से बैठ जाता है तो आप किसी भी प्रकार के प्रश्नों का उत्तर अगर इस पाठ से पूछा जाता है तो आप देने में सक्षम होंगे। फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित पहलवान की ढोलक एक मार्मिक और प्रसिद्ध कहानी है। इस कहानी में लेखक ने अपने गांव की ग्रामीण जीवन शैली एवं संस्कृति का सजीव रूप प्रस्तुत किया है।
इस कहानी का मुख्य पात्र लुट्टन है और इसके ही इर्द गिर्द सारी कहानी घूमती है और अंत में हमारे लिए कई सवाल छोड़ जाती है। कहानी की शुरुआत पहलवान की ढोलक के बजने से होती है। गांव में महामारी फैली हुई है। रात के वातावरण में कभी शांति होती है, कभी झोपड़ियों से कराहने व उल्टियाँ करने की आवाज़ें आती तो कभी बच्चों के रोने की आवाज़ें आती। ऐसे समय में पहलवान की ढोलक संध्या से सुबह तक एक ही गति से बजती रहती थी। ढोलक की यही ध्वनि मृत गांव में संजीवनी शक्ति का संचार करती रहती थी। लेखक ने पहलवान के जीवन के बारे में बताया है कि नौ वर्ष की आयु में ही पहलवान के माता-पिता की मृत्यु हो गई थी और उसका पालन पोषण उसकी विधवा सास द्वारा किया गया। लोग लुट्टन की सास पर टीका टिप्पणी करते थे। सास पर हुए इन अत्याचारों को देखकर लुट्टन उनसे बदला लेने की ठानी और धारोष्ण दूध पीकर और अपने शरीर को मजबूत बनाना शुरू कर दिया। वह गांव में पहलवानी करने लगा। एक दिन वह श्यामनगर के मेले में दंगल देखने गया था। वहां पंजाब से आए बादल सिंह के शिष्य चांद सिंह, जिसे शेर के बच्चे की उपाधि मिली हुई थी, उसने वहां के लोगों को मल्ल युद्ध के लिए ललकारा। माटी की लाज, आत्मविश्वास और ढोलक को अपना गुरु मानकर लुट्टन ने उसे धूल चटा दी। विजयी लुट्टन को राजा श्यामानंद ने सिंह की उपाधि दी और राज पहलवान घोषित कर दिया। अब उसका पालन पोषण राज दरबार से होने लगा। लुट्टन ने काला खां, उस समय का बहुत प्रसिद्ध रेसलर, काला खां जैसे प्रसिद्ध पहलवान को हराकर अपने को अजेय पहलवान घोषित कर दिया। इस प्रकार पंद्रह वर्ष बीत गए। लुट्टन की पत्नी दो लड़कों को जन्म देकर स्वर्ग सिधार गई। वह अपने बेटों को पहलवानी की शिक्षा देने लगा। इसी क्रम में राजा श्यामानंद की भी मृत्यु हो गई और विलायत में पढ़ने वाला उनका लड़का पहलवानों के खर्चों को देखकर उसे राज दरबार से हटा दिया। विवश होकर पहलवान अपने दोनों बेटों समेत अपने गांव लौट गया और वहां आकर अपने बेटे और ग्रामीण बच्चों को कुश्ती सिखाने लगा। ग्रामीणों में कुश्ती के प्रति अरुचि के कारण पहलवान के बेटे मजदूरी करने लगे। उसी समय गांव में सूखा और महामारी जैसी विभीषिका के कारण एक एक करके लोग मरने लगे। ऐसी भयावह स्थिति में पहलवान नित्य संध्या से सुबह तक ढोलक बजाता था। एक दिन उसके दोनों बेटे भी महामारी के चपेट में आ गए, जिन्हें वह नदी में बहा आया। अपने पुत्रों की मृत्यु के बाद भी वह ढोलक बजाता रहा। चार पांच दिनों के बाद ढोलक की आवाज़ आनी बंद हो गई। जब लोगों ने जाकर देखा तो पहलवान की लाश चित्त पड़ी थी। एक शिष्य ने कहा कि गुरु ने कहा था, उसकी मौत के बाद उसके शरीर को चिता पर पेट के बल लिटाया जाए, क्योंकि वह कभी चित्त नहीं हुआ, और चिता सुलगाने के समय ढोल बजाया जाए। इस तरह पहलवान के अंत के साथ कहानी का अंत होता है। पाठ का सार कुछ इस प्रकार का था। अगर हम लोग इस पाठ के आधार बिंदु पर चर्चा करें तो देखिए, गांव में महामारी और सूखा, इससे हम लोगों को ये पता चलता है कि उस समय मेडिकल साइंस उतनी डेवलप नहीं थी और सूखा अर्थात अनावृष्टि, बारिश ना होने के कारण किसान खेती नहीं कर पा रहे थे। इससे ये भी पता चलता है कि उस समय सिंचाई व्यवस्था या इरिगेशन या कैनल के माध्यम से जो सिंचाई होती है उसकी व्यवस्था उतनी उत्तम नहीं थी, मेडिकल फैसिलिटी उतनी उत्तम नहीं थी, तो गांव की स्थिति दयनीय थी। लुट्टन के लुट्टन सिंह बनने तक का सफ़र। लुट्टन छोटी जाति का था, लेकिन जब उसने अपने सास पर हुए अत्याचारों का बदला लेने के लिए शारीरिक रूप से खुद को मजबूत बनाना चाहा तो वो पहलवानी करने लगा और इसी क्रम में उसने श्यामनगर मेले में पंजाब से आए चांद सिंह को हराकर राजा श्यामानंद से सिंह की उपाधि प्राप्त की और पंद्रह वर्षों तक राज पहलवान घोषित रहा। राज पहलवानी के पद पर पंद्रह वर्ष, इन्हीं पंद्रह वर्षों में उसने अपने दोनों बेटों को पहलवानी के गुर सिखाए, राजा को कैसे खुश रखना है वो सिखाया, दाव पेंच सिखाए। अपने बेटों को ये भी बताया कि मेरा गुरु कोई इंसान नहीं बल्कि ये ढोलक है। इसी में उनकी पत्नी का भी स्वर्गवास हो गया। राजा की मृत्यु, इन्हीं पंद्रह वर्षों में राजा की भी मृत्यु हो गई और राजा के मृत्यु हो जाने के बाद राजनीतिक षड्यंत्र शुरू हुआ। राजनीतिक षड्यंत्र के चपेटे घात में लुट्टन सिंह, मैनेजर, राज पंडित ये लुट्टन से ईर्ष्या करते थे। ईर्ष्या करने का मुख्य कारण ये था कि लुट्टन छोटी जाति का था और छोटी जाति के होने के बाद भी ये ऊंचे पद पर था, इस पर बहुत पैसे खर्च होते थे, इनके बेटे पर बहुत पैसे खर्च होते थे। तो ये बातें राज पंडित और मैनेजर को फूटी आंख ना सुहाती थी। राजा की मृत्यु के बाद विलायत में पढ़ने वाला उसका बेटा जब भारत आया और बागडोर अपने हाथ में ले ली तो पहलवानों पर हुए खर्चों को देखकर उसने कहा होरिबुल, मैनेजर ने कहा टेरिबुल। अर्थात मैनेजर वहाँ चाहता तो ये कह सकता था कि ये पहलवान आपके पिताजी ने रखे थे और ये पहलवान सचमुच डिजर्विंग कैंडिडेट है, इसे रहने दिया जाए, ये हमारे राज्य की शान है। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, इसलिए लुट्टन सिंह को राज दरबार छोड़ना पड़ा।
राज दरबार छोड़ने के बाद लुट्टन सिंह पुनः अपने गांव लौट गया और वहां पर महामारी और सूखा फैला हुआ था, जिसके कारण लुट्टन सिंह के दोनों बेटों की भी मृत्यु हो गई। अपने बेटों की मृत्यु के बाद भी लुट्टन गांव वालों में संजीवनी शक्ति का संचार करने के लिए संध्या से लेकर सुबह तक नित्य ढोलक बजाया करता था। लेकिन जब चार पाँच दिनों के बाद ढोलक की आवाज़ नहीं आई, लोगों ने उसके घर जाकर देखा तो पाया कि लुट्टन मरा पड़ा है। इस प्रकार लुट्टन की मृत्यु हो जाती है। पहलवान की ढोलक पाठ से प्रश्नावली। कहानी के किस किस मोड़ पर लुट्टन के जीवन में क्या क्या परिवर्तन आए? कहानी के बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स थे, ऐसे मोड़ थे जब लुट्टन के जीवन में बहुत परिवर्तन आए। जैसे नौ वर्ष की आयु में ही उसके माता पिता उसे अनाथ बनाकर इस दुनिया से चले गए। विधवा सास द्वारा उनका पालन पोषण हुआ। श्यामनगर मेले में वो चांद सिंह को हराकर राज पहलवान घोषित होता है। पंद्रह वर्षों तक वह राज पहलवानी के पद पर रहता है। इसी क्रम में उनकी पत्नी की भी मृत्यु हो जाती है और राजा श्यामानंद की भी मृत्यु हो जाती है। विलायत से पढ़ने वाला उसका लड़का जब बागडोर संभालता है तो पहलवानी की जगह घुड़सवारी को जगह दे देता है और इन पहलवानों को विदा कर देता है। उसके बाद वह अपने गांव लौट आता है और अपने गांव में लौट आने के बाद वहाँ सूखा और महामारी फैली हुई थी, जिस वजह से पहलवान के दोनों बेटों की मृत्यु हो जाती है और एक दिन वो भी इस महामारी के चपेट में आ जाता है और उसकी भी मृत्यु हो जाती है। लुट्टन पहलवान ने ऐसा क्यों कहा होगा कि मेरा गुरु कोई पहलवान नहीं, यही ढोल है? लुट्टन पहलवान ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वास्तव में सच्चाई यही है कि लुट्टन ने किसी पहलवान से पहलवानी नहीं सीखी, बल्कि ये उसके अंदर अपने से डेवलप हो गया। और जब श्यामनगर मेले में वो चांद सिंह से कुश्ती कर रहा था तो ढोलक की थापों से उसे ऐसा लग रहा था कि ढोलक की थाप उसे कुछ दाव पेंच सिखा रही है और उन्हीं दाव पेंच का अनुकरण करते हुए वो चांद सिंह को हरा देता है। इसीलिए वो कहता है कि मेरा गुरु कोई पहलवान नहीं, यही ढोल है। गांव में महामारी फैलने और अपने बेटों के देहांत के बावजूद लुट्टन ढोल क्यों बजाता रहा? मातृभूमि से सभी का लगाव होता है, जन्म स्थान से सभी का लगाव होता है। लुट्टन अपना बचपन उस गांव में बिताता है और पंद्रह वर्षों के बाद जब पुनः वो अपने गांव लौटता है तो फिर से उसे अपने गांव में वही स्नेह, वही प्रेम प्राप्त होता है। इसीलिए गांव के लोगों के साथ वो भावनात्मक रूप से जुड़ा हुआ था और उसे ये लगता था कि जब वो ढोलक बजाता है तो गांव के लोगों में संजीवनी शक्ति का संचार हो जाता है, वो मौत से लड़ने लगते हैं। इसीलिए अपने बेटों की मृत्यु के बाद भी वो ढोल बजाता रहा। ढोलक की आवाज़ का पूरे गांव पर क्या असर होता था? ढोलक की आवाज़ से रात का सन्नाटा और भय कम होता था। महामारी से पीड़ित अधमरे से लोगों की नसों में बिजली दौड़ने लगती थी। सबकी आंखों में दंगल का दृश्य जागृत हो जाता था। सब में जीने की एक नई उमंग जाग जाती थी। ये था ढोलक की आवाज़ से गांव पर होने वाला असर। महामारी फैलने के बाद गांव में सूर्योदय और सूर्यास्त के दृश्य में क्या अंतर होता था? महामारी फैलने के बाद सूर्योदय और सूर्यास्त के बाद के नज़ारे बिल्कुल भिन्न होते थे। सूर्योदय के पश्चात दिन भर गांव में हलचल थी। चाहे बीमार लोग हाहाकार करे या एक दूसरे से मिले या बातें करे या रुदन करे या लाशों को जलाने जाए, लेकिन हलचल रहती थी। लेकिन सूर्यास्त के बाद स्थिति बिल्कुल उलट हो जाती थी। चारों ओर सन्नाटा छा जाता था। घरों से कराहने की, रोने की, कै करने की आवाज़ें आती थी, नहीं तो बिल्कुल सन्नाटा। लुट्टन की अंतिम इच्छा क्या थी? लुट्टन की अंतिम इच्छा यह थी कि जब उसे जलाया जाए तो चिता पर उसे पेट के बल लिटाया जाए, क्योंकि वो कभी चित्त नहीं हुआ था, और उसे जब जलाया जाए तो ढोल जरूर बजाया जाए। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इस पाठ के प्रश्नोत्तर और इस पाठ का टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करके पा सकते हैं। इसके साथ ही इस पाठ के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु या स्मरणीय बिंदु दिए गए हैं। अगर आपने इसका अध्ययन कर लिया तो आप इस पाठ को बहुत ही बारीकी से समझ जाएंगे।